स्टूडेंट है, आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रहा है कि छत्तीसगढ़ में जो है व्यापम में पहली बार जो है हॉस्टल वार्डन के 390 पदों पर सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया है और ये आपका सीधी भर्ती है। तो हॉस्टल वार्डन के लिए आप जो है किस तरह से आवेदन कर पाएंगे और आवेदन करने के प्रारंभिक डेट क्या है और लास्ट डेट क्या है, साथ ही आप सभी को बताऊंगा कि हॉस्टल वार्डन के लिए आप आपके पास जो है कौन से एजुकेशन क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, शैक्षणिक योग्यता, आयु सीमा जो है कितना है, चयन प्रक्रिया जो है हॉस्टल वार्डन में किस तरह से होता है, सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होता है, हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा में किस तरह से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का होता है। और इसमें आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि निगेटिव मार्किंग होता है, तो निगेटिव मार्किंग से आपको किस तरह से बनना, किस तरह से बचना है, तो हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा की तैयारी किस तरह से आप जो है कर सकते हैं और कौन-कौन से बुक आपको जो है पढ़ना चाहिए जिससे आप जो है हॉस्टल वार्डन के 390 पोस्ट आप लोगों के लिए निकला है उसके लिए जो है आप जितना ज़्यादा प्रिपरेशन करेंगे, अच्छे से मेहनत करेंगे, आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। तो कौन-कौन से बुक है जिससे आपको जो है पढ़ाई करना चाहिए वो भी सभी डिटेल्स इस वीडियो में बताऊंगा। और ख़ासतौर पर कंप्यूटर कि कंप्यूटर के पास यदि आपके पास यदि कंप्यूटर का डिप्लोमा नहीं है तो क्या आप इसमें आवेदन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, वो भी आपके सभी डाउट जो है क्लियर हो जाएंगे। तो छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन के 390 पोस्ट पर सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया है, तो वीडियो को कंटिन्यू ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ हॉस्टल वार्डन के 390 पदों पर भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आपका जो है 12वीं पास है, 12वीं जो है आपका बोर्ड से होना चाहिए, साथ में आपका एक वर्ष का कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, कंपलसरी है। चाहे आपने आईटीआई कोपा किया हो, डीसीए किया हो, पीजीडीसीए किया हो, कंप्यूटर साइंस किया हो या फिर बीसीए किया हो, यदि आप इतने में से किसी भी एक कोर्स को किया है, एक वर्ष का कंप्यूटर का कोर्स मांगा जाता है, कोर्स आपने किया है तो आपका 12वीं पास और कंप्यूटर में एक वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए, फिर आप इसके लिए एलिजिबल है, आवेदन आसानी से कर पाएंगे। आयु सीमा की बात करें तो हॉस्टल वार्डन में आवेदन करने के लिए आपका एज आयु जो है मिनिमम 18 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम की बात करें तो 40 वर्ष है। और यहीं कैटेगरी वाइज छूट की बात करें तो S C S T कैटे S C S T category वाले स्टूडेंट को जो है आयु सीमा में 5 वर्ष का छूट मिलता है। तो जो S C S T category वाले स्टूडेंट हैं 45 वर्ष के हैं, फिर भी इसमें आप जो है आवेदन कर सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को 3 वर्ष का छूट मिलता है, तो आप जो है 43 वर्ष के फिर भी आप जो है हॉस्टल वार्डन में आवेदन कर पाएंगे। चयन प्रक्रिया की बात करें तो आपका सीधी भर्ती है, सिर्फ आपका रिटर्न एग्ज़ाम होगा, वो भी आपका एमसीक्यू क्वेश्चन होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको जो है 4 ऑप्शन जो है दिए जाते हैं और आपको निगेटिव मार्किंग से बचना है। यदि आप बच जाते हैं तो आप जो है हॉस्टल वार्डन छत्तीसगढ़ में बन जाएंगे। और सिलेक्शन प्रोसीजर सीधी भर्ती है, आपका कोई भी इंटरव्यू अलग से नहीं लिया जाएगा, सिर्फ आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, तो डरने की कोई भी बात नहीं है। आगे मैं आपको लोगों को बताता हूँ सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में कि हॉस्टल वार्डन के 390 पोस्ट के लिए सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है। सभी डिटेल्स और पूरा बुक लिस्ट भी आप लोगों को बताऊँगा और वो बुक आपको कैसे और कहाँ मिलेगा वो भी मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ।
छत्तीसगढ़ में सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की बात करें हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा में, तो आप लोगों को बताना चाहता हूं कि हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा में कुल 150 प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न आपका एक अंक का होगा और 150 प्रश्न के लिए 150 क्वेश्चन होते हैं और इसमें वन बाई फोर जो है निगेटिव मार्किंग जो है देखने को मिलता है। वन बाई फोर का मतलब होता है चार क्वेश्चन यदि आपने गलत कर दिया तो उसके साथ एक नंबर और कट जाता है, इसी को बोलते हैं निगेटिव मार्किंग, माइनस मार्किंग। बात करें कि कौन से सब्जेक्ट से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, तो कंप्यूटर से आपके एग्ज़ाम में पचास पचास अंकों का पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। तो हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कंप्यूटर। यदि आप कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा अंक लाते हैं तो आपका सिलेक्शन होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। और सर कंप्यूटर के लिए बेस्ट बुक भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। हिंदी के बात करें तो हिंदी से दस अंकों का दस प्रश्न आता है, अंग्रेजी से दस अंकों का दस प्रश्न, सामान्य ज्ञान से बीस अंकों का बीस प्रश्न पूछे जाते हैं, समसामयिकी घटना चक्र करंट अफेयर से बीस अंकों का बीस प्रश्न, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी से बीस अंकों का बीस प्रश्न और गणित से आपके एग्जाम में बीस अंकों का बीस प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। और कंप्यूटर के कुछ रूल एंड रेगुलेशन होता है, टर्म्स एंड कंडीशन की। कंप्यूटर आपके एग्जाम में पचास मार्क्स के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, पचास नंबर के, तो पचास में से आपको जो है पच्चीस मार्क्स जो है लाना अनिवार्य होता है, कंपलसरी होता है। ये आपके हॉस्टल वार्डन में ये सबसे बड़ा आप लोगों के लिए नियम है कि कंप्यूटर में आपको पचास में पच्चीस लाना है। यदि आप जो है कंप्यूटर में पचास में पच्चीस नहीं लाते, बीस ही मार्क्स ला, बीस मार्क्स से यदि आप लाते हैं और उसके बाद बाकी आप सब्जेक्ट में चाहे हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स हो, मैथ्स हो, छत्तीसगढ़ हो या फिर करंट अफेयर्स, इसमें सबसे ज़्यादा अंक लाएंगे फिर भी आपका सिलेक्शन जो है नहीं होगा, आपका सिलेक्शन जो है कैंसिल हो जाएगा और आप जो है हॉस्टल वार्डन नहीं बन पाएंगे। तो कंप्यूटर में आपको पचास में से पच्चीस मार्क्स लाना आपको अनिवार्य होता है। बुक लिस्ट के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। तो सबसे पहले कंप्यूटर की बात करें कि कंप्यूटर के लिए आपको कौन से बुक पढ़ना चाहिए, तो कंप्यूटर के लिए सबसे बेस्ट बुक है जिससे आप जो है कंप्यूटर में पचास में पचास तो नहीं ला पाएंगे, कम से कम पैंतालीस अड़तालीस मार्क्स तो आपका आ ही जाएगा। तो इसके लिए आपको परीक्षा मंथन का कंप्यूटर एक परिचय लेना है, जिससे आपकी कंप्यूटर की तैयारी जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। हिंदी के बात करें तो हिंदी से दस अंकों का दस प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हिंदी के लिए हिंदी जो इसमें आपका पूरा व्याकरण आता है उसमें आपको दिल्ली एस अकेडमी का बुक लेना है। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपका पूरा ग्रामर आएगा, इसके लिए आपको इसेंशियल इंग्लिश रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन के आपको लेना है। सामान्य ज्ञान के लिए टूटेजा ट्यूटोरियल्स का सामान्य ज्ञान आपको लेना है। समसामयिकी घटना चक्र के लिए करंट अफेयर्स और इंडिया के लिए बताऊंगा तो करंट अफेयर्स छत्तीसगढ़ के लिए विकास परख का मासिक पत्रिका, इसके साथ ही आपको अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है। और India and world current affairs के लिए आपको प्रतियोगिता दर्पण जो मंथली मैगजीन रिलीज होता है वो आपको लेना। और छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी के लिए जो बीस अंकों का बीस प्रश्न आएगा उसके लिए आपको छत्तीसगढ़ में हरिराम पटेल सर के कंपटीशन एकेडमी का छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन लेना है। गणित की बात करें तो इसके लिए आपको डॉक्टर आर एस अग्रवाल का वस्तुनिष्ठ अंक गणित लेना है। और रीजनिंग के लिए आपको अरिहंत का मास्टर रीजनिंग लेना है, जिसमें वर्बल, नॉन वर्बल और एनालिटिकल सभी चीज़ें जो है दिया रहता है। तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यदि आपको आप लोगों को ये बुक नहीं मिल रहा तो आप लोगों को बता दूँ कि इस, इन सभी बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं और बुक को आसानी से परचेज़ कर सकते हैं और आप जो है पढ़ाई कर सकते हैं। तो हॉस्टल वार्डन के 390 पोस्ट पर सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया और ये छत्तीसगढ़ में vyapam में बहुत बड़ी अपडेट है कि 390 पोस्ट आप लोगों के लिए आ रहा है। अब बात करें इसके लिए आपको आवेदन कब करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट क्या है, तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इसके लिए अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया कि आपको आवेदन कब करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट है। लेकिन आप लोगों को बता दूं कि 2 से 3 महीने थोड़ा सा सब्र पेशेंस रखिए, आप लोगों के लिए अपडेट निकल कर आ जाएगा हॉस्टल वार्डन के लिए। तो आपका छत्तीसगढ़ में आने वाला cg new upcoming vacancy है, तो प्रिपरेशन बिल्कुल ही शुरू कर दीजिए जिससे आपका सिलेक्शन हो सके। तो जो भी बुक लिस्ट मैंने आपको बताया और जो, जो बुक मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप जो है पढ़ाई कर सकते हैं और उन बुक को जो है आप ऑर्डर कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दिया। तो I hope कि सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए। अगर मेरे द्वारा दी गई सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। तो प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके अपना प्यार दिखाइए, सपोर्ट दिखाइए, वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट में आप जो भी पूछना चाहते हैं आप कमेंट कर सकते हैं। आप लोगों के, आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.